सहोदरा थाना के पुलिस अधिकारी का अभद्र व गंदी गाली का वीडियो हुआ वायरल। वीडियो की पुष्टि नहीं करता है news nine times. Viral video का एसपी बेतिया ने लिया संज्ञान। न्यूज9 टाइम्स बेतिया से आशुतोष कुमार बर्णवाल की ब्यूरो रिपोर्ट। पश्चिमी चंपारण के बेतिया पुलिस का आम जनता से कैसा व्यवहार है, यह अब सरेआम दिखने लगा है। कहीं गालियां तो कहीं मार तो कहीं अभद्र व्यवहार, जिससे आम जनता में पुलिस के प्रति सम्मान की कमी तो हो ही रही है, कहीं आक्रोश में भी बदल रहा है। शायद ऐसे ही आक्रोश का परिणाम रहा कि बेतिया का बलथर थाना आग में जला और एक साथ एक ही दिन कुछ घंटों के अंतराल में दो परिवार के सदस्यों की मौत ने जिले को झकझोर दिया। एक संदेहास्पद मौत की अफवाहों पर एक निर्दोष पुलिस हवलदार को पीटकर मौत की नींद सुला दिया गया। इन सभी ताजा वारदातों के बाद भी पुलिस अपनी भाषाओं और व्यवहार में बदलाव करने के बजाय और सार्वजनिक रूप से अपने व्यवहारों में जनता व पुलिस के बीच खाई बनाने का काम करती नजर आ रही है। ऐसा ही एक वायरल वीडियो सहोदरा थाना का हुआ, जिसमें पुलिस पदाधिकारी द्वारा मोटरसाइकिल जांच के दरमियान गंदी गालियां किसी युवक को दे रहे हैं। हालांकि वहां कौन सी परिस्थिति बनी यह बताना हमारे लिए मुश्किल है, क्योंकि वहां कोई रिपोर्टर नहीं था, सिर्फ आम जनता थी। ऐसे में पुलिस की हरकतों को कैमरे में कैद कर उसे वायरल कर दिया गया। वहीं जब यह वायरल वीडियो वायरल होते हुए बेतिया के पुलिस अधीक्षक उपेंद्र नाथ वर्मा के पास पहुंचा तो उन्होंने तत्काल उसका संज्ञान लिया और अनुमंडल पदाधिकारी नरकटियागंज को जांच का आदेश दिया। फिलहाल अनुमंडल पदाधिकारी नरकटियागंज बलथर के दर्दनाक हादसों के कारण व्यस्त हैं, फिर भी उन्हें पुलिस अधीक्षक ने जल्द जांच कर प्रतिवेदन जिला को समर्पित करने का निर्देश दिया है। वहीं पुलिस अधीक्षक उपेंद्र नाथ वर्मा ने कहा कि यदि वायरल वीडियो की जांच में दोषी पाए गए तो उन पर विभागीय कार्रवाई हेतु स्पष्टीकरण मांगा जाएगा और तत्पश्चात उन पर कार्रवाई की जाएगी। न्यूज़ नाइन टाइम्स।
बोलने का तमीज नहीं है।
बात करने सीखो पहले कैसे किया जाता है।
यदि अब तक आपने हमारे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है तो हर खबर पर पैनी नज़र के लिए हमारे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें और हमारे सभी खबरों से रहे अपडेट। न्यूज़ नाइन टाइम्स।